हेलो दोस्तों, तो आज हम बनाने वाले हैं parwal ki mithai। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी है और कुछ यूनिक भी है, तो आप इसको तुरंत बना भी सकते हो। तो चलिए बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक के जी पटल लिया है। तो देख सकते हैं अलग अलग साइज़ का पटल है। तो हम इसमें से एक साइज़ का पटल कुछ इस साइज़ का निकाल लेंगे। उसके बाद सारे पटल को हम साइज़ निकाल लिए हैं। तो देख सकते हैं कुछ एक साइज़ का मैंने पटल निकाल लिया है। उसके बाद हम सारे पटल को छील लेंगे छीलने के सहायता से कुछ इस तरीके से। और छीलने के बाद हम पटल के छिलके को साइड करेंगे। उसके बाद हम पटल के ऊपर के पार्ट और नीचे के पार्ट को काट लेंगे थोड़ा थोड़ा। उसके बाद हम पटल को बीच से पेट फाड़ देंगे और पेट फाड़ने के बाद हम चम्मच की सहायता से सारे बीज को निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सारे पटल के बीज को निकाल लिया है हमने। तो देखिए यहाँ पे। उसके बाद हम लेंगे एक बर्तन, उसमें डालेंगे एक गिलास पानी और सारे पटल को इसमें डाल देंगे बॉईल होने के लिए। और थोड़ा सा हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे और इसको हम पाँच मिनट के लिए ढक के पकने के लिए रख देंगे। तब तक हम खोआ भी बना लेते हैं। तो देख सकते हैं हमने एक साइड खोआ बनाने के लिए रखा है और एक साइड बॉईल करने के लिए। तो पटल देख सकते हैं कुछ बॉईल होके ऐसा हुआ है। और उसके बाद हम पटल को साइड में करेंगे और हम लेंगे चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन, उसमें डालेंगे एक कप चीनी और थोड़ा सा पानी। जब चीनी मेल्ट हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से फूड कलर। तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो, आप चाहे तो डालो या मत डालो। उसके बाद हम इसमें डालेंगे बॉईल किए हुए सारे पटल। तो देख सकते हैं पटल हमने डाल दिए हैं और खोआ भी तैयार हो चुका है, कुछ ऐसा उसका थिकनेस है। उसके बाद हमने यहाँ पे सारे पटल को एक एक करके निकाल लेंगे बहुत ही सावधानी से। आप चाहे तो पटल को सीधे चाशनी में भी बॉईल कर सकते हैं और नहीं तो पानी में भी बॉईल करके उसके बाद चाशनी में डाल सकते हो। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने खोआ तैयार कर लिया है। उसके बाद पटल में हम थोड़ा थोड़ा खोआ लेकर उस पर फिल करेंगे। तो अच्छे से हम सारे पटल को भर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो देख सकते हैं एकदम ऊपर ऊपर से भर लेना है खोआ को। उसके बाद हम सारे पटल को एक जगह रखेंगे और इसको ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग करके और सर्व करेंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक लगेगा रेसिपी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप किसी गेस्ट को दोगे तो ये कहेंगे कि वाह, बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलना। मेरा न्यू न्यू वीडियो आप तक जाते रहे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।